आम के सीज़न में आने वाले ये बैंगनी रंग के जामुन सिर्फ फल ही नहीं, औषधि गुणों का भंडार हैं। शुगर के रोगियों के लिए ये किसी वरदान से कम नहीं है। जामुन एक ऐसा पेड़ है जिसके पत्ते, जामुन, जामुन की गुठली, जामुन के तने की छाल सभी काम में आते हैं। इन सभी की मेडिसिनल वैल्यू भी बहुत है। आजकल सबसे बड़ी समस्या शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी की है। हीमोग्लोबिन की कमी से और भी अनेक रोग लग जाते हैं। आँखों की रोशनी कम होना, बालों का झड़ना, शरीर में थकान बने रहना, इन सभी का एक प्रमुख कारण शरीर में खून की कमी अर्थात हीमोग्लोबिन की कमी भी है। जामुन हमारे शरीर में खून की कमी को दूर करता है। जिस भी व्यक्ति के शरीर में खून की कमी हो, उसे जामुन के सीज़न में जामुन का सेवन ज़रूर करना चाहिए। जामुन में बहुत अधिक मात्रा में आयरन पाया जाता है। इसके अलावा इसमें पोटेशियम और कैल्शियम भी पाया जाता है, जो कि हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। यदि मुंह से दुर्गंध आती हो तो सुबह शाम एक एक जामुन का पत्ता चबा लें, मुंह से दुर्गंध आना बंद हो जाती है। यदि मसूढ़ों के अंदर सूजन आ रही हो तो जामुन के पत्तों को उबालकर सुबह शाम कुल्ला कर लें, तुरंत फ़ायदा मिलता है। यदि मसूढ़ों से खून आता हो तो जामुन की गुठली पीसकर नमक के साथ मसूढ़ों पर मालिश करने से बहुत फ़ायदा मिलता है। शुगर के मरीजों के लिए जामुन रामबाण की तरह काम करता है। यह ब्लड के अंदर शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। diabetes के रोगियों को जामुन के सीज़न में डेली 100 ग्राम जामुन ज़रूर खाने चाहिए। और जब जामुन का सीज़न ना हो, अर्थात मार्केट में जामुन आना बंद हो जाएं, तो जामुन का रस एवं जामुन के सिरके का इस्तेमाल किया जा सकता है। जामुन diabetes में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। गर्मियों में जामुन खाने से लू नहीं लगती एवं इसके खाने से कैंसर होने की संभावना भी बहुत कम रहती है। कहते हैं कि यदि जब तक जामुन का सीज़न रहे तब तक यदि डेली 100 ग्राम जामुन खा लिए जाएं तो पूरे साल भर तक इसका फ़ायदा हमारे शरीर को मिलता रहता है। यदि पेट फूलता हो, पेट में गैस बनती हो, डेली सुबह खाना खाने के बाद जामुन खाने से पेट साफ़ होता है और पेट की सारी प्रॉब्लम दूर हो जाती है। पेट में ऐंठन की समस्या हो तो जामुन के तने की छाल का काढ़ा बनाकर पी लें, तुरंत आराम मिल जाता है। जामुन हमेशा आम के सीज़न में ही आते हैं। कई बार ज़्यादा आम खा लेने से बदहजमी की समस्या हो जाती है, तो यदि आम खाने के बाद थोड़े से जामुन खा लिए जाएं तो ये बदहजमी से भी बचाता है। यदि लिवर में किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो।
तो सुबह शाम जामुन का रस पीने से लिवर की समस्या भी ठीक हो जाती है। अगर किसी को पथरी की प्रॉब्लम हो तो जामुन के बीजों को सुखाकर इसका पाउडर बना लें और आधा से एक चम्मच पाउडर को एक कटोरी दही के साथ मिलाकर डेली खा लें। पथरी की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। पचास की उम्र होते होते गठिया की समस्या भी आजकल बहुत आम हो चली है। जामुन के तने की छाल को पीसकर जोड़ों पर इसका लेप लगाने से गठिया में भी बहुत आराम मिलता है। चेहरे पर पिंपल्स, दाग धब्बे मिटाने के लिए हम ना जाने कितने प्रकार के कॉस्मेटिक्स और दवाइयों पर पैसा खर्च करते हैं। जामुन के बीजों को पीसकर कच्चा दूध मिलाकर पेस्ट बना लें और रोज़ाना सोने से पहले इसे चेहरे पर लगा लें। हफ्ते भर में ही सारे दाग धब्बे चले जाएंगे और चेहरा चांद सा चमकने लगेगा। एक चौथाई चम्मच जामुन के बीजों का चूर्ण रोज़ाना चाटने से आवाज़ साफ और सुरीली बनती है। जामुन छोटे बच्चों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। यदि बच्चों को दस्त की प्रॉब्लम हो तो जामुन की ताज़ी छाल को पीसकर करीब एक चौथाई छोटा चम्मच दूध के साथ मिलाकर पिला दें, दस्त तुरंत बंद हो जाते हैं। बच्चे यदि बिस्तर पर बाथरूम करते हों तो जामुन का पाउडर खिलाने से बहुत फ़ायदा मिलता है। तो आपने जाना कि जामुन हर तरह से हमारे शरीर के लिए कितना फ़ायदेमंद है। तो आज से ही जामुन खाना शुरू कर दीजिए और इसकी गुठलियों को धोकर सुखाकर इसका पाउडर बनाकर रख लीजिए, ताकि जब जामुन का सीज़न चला जाए तब ज़रूरत पड़ने पर आप इसका उपयोग कर सकें। तो फ्रेंड्स, जामुन के फ़ायदे तो बहुत हैं, पर कुछ विशेष परिस्थितियाँ ऐसी भी होती हैं जिनमें जामुन नहीं खाना चाहिए। यदि किसी को फीवर हो, गले या फेफड़े में इन्फेक्शन हो तो जामुन का सेवन करने से बचें। यदि किसी प्रकार की सर्जरी हुई हो तो भी जामुन का सेवन नहीं करना चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, जामुन खाने के तुरंत बाद कभी भी दूध नहीं पीना चाहिए। तो जानकारी उपयोगी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, ऐसे ही उपयोगी वीडियो आगे भी देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.